आप कह रहे हैं कि छत्तीसगढ़ में BJP के पास कोई मुद्दा नहीं है, क्या यही वजह है कि आप ये भी कहते हैं कि ED की कार्रवाई इसीलिए हो रही है?
जी हाँ, वो ED के अधिकारी ये बोलते हैं कि हमारे इस भरोसे कैसे चुनाव लड़ लेंगे भाई, वो तो बूथ में नहीं जाएगा वोट दिलवाने, वो कार्रवाई कर सकते हैं, जबरिया जेल में ठूस सकते हैं, भेज सकते हैं, गिरफ्तार कर सकते हैं, छापा डाल सकते हैं, बदनाम कर सकते हैं, लेकिन बूथ में तो भारतीय जनता पार्टी के लोगों को जाना पड़ेगा ना, मतदाता के पास उसी को जाना पड़ेगा, ED वाले तो नहीं जाएंगे। ED के भरोसे चुनाव नहीं लड़ सकते।
आपने परिवार की बात की, आप यहाँ और Congress पे इल्जाम लगता है कि Congress में राजनीति जो है वो परिवारों के सहारे चलती है। आपका परिवार भी आगे राजनीति में आएगा या नहीं? आप यहाँ फुल स्टॉप करेंगे?
देखिए, Congress में केवल गांधी परिवार पर ही परिवारवाद का आरोप लगाते हैं लोग। बचत राजनाथ सिंह की बेटा विधायक है, वसुंधरा राजे बेटा भी राजनीति में है, परिवारवादी ज्योतिरादित्य सिंधिया जी का आप ले आए ना, और एक को मंत्री बना दिए उत्तर प्रदेश में हमारी पार्टी से ले जाके। कितने ऐसे लोग हैं इसी छत्तीसगढ़ में। रमन सिंह के बेटा सांसद बना था कि नहीं बना था? बलीराम कश्यप के बेटा, दो दो बेटा, एक सांसद बना एक मंत्री बना। छत्तीसगढ़ में अनेक उदाहरण दे सकता हूं। तो ये परिवारवाद का केवल आरोप लगाते हैं, वो केवल गांधी, इनकी तकलीफ गांधी परिवार से है, इनको तकलीफ गांधी शब्द से है, चाहे वो महात्मा गांधी हो, चाहे इंदिरा जी हो, चाहे राजीव जी हो, चाहे राहुल जी हो, चाहे प्रियंका जी हो, तकलीफ उनसे ही से है।
क्या क्या तकलीफ?
और जहां तक मेरी बात है तो मैंने तो भाई ऐसा है कि मेरे बच्चों को मैंने पढ़ा लिखा दिया, मैं किसान हूँ तो मेरे बेटे को मैंने खेती किसानी सिखा दिया है, उसकी शादी कर दी। अब वो स्वतंत्र हैं कि वो राजनीति में आए कि ना आए, वो जाने, उसका काम जाने। मैंने तो उसको पालक के हैसियत से, पिता के हैसियत से मैंने उसको पढ़ने लिखने के लिए पूरा अवसर दे दिया। अपने जो पारंपरिक जो धंधा है खेती, उसको मैंने सिखा दिया, स्कूल के समय भेज दिया था खेत। मेरा एक ही लड़का है, 3 लड़कियां हैं और सब अपने अपने जगह स्टेब्लिश हैं। उसके बाद आगे क्या करना है अपने जीवन के बारे में उनको निर्णय लेने का हक है, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? कि केवल राजनीतिज्ञ है इसलिए उसके बच्चों को अपने बारे में फैसला लेने का अधिकार नहीं, ये तो गलत है ना। वो ले सक्षम है।
अच्छा, सुना है आप, और आप हमेशा कहते हैं कि मुझसे ये पूछ लिया करो कि गाना कौन सा पसंद है, गाने के लिए ना कहा करो, तो आजकल कौन सा गाना पसंद आ रहा है आपको?
आजकल तो बढ़िया भजन सुने हम लोग, रामायण महोत्सव में।
Bhupesh Baghel जी, यही अंदाज है जो आपको लोकप्रिय बनाता है, चाहे आप मंच पर माने ना माने, लेकिन जनता यहाँ देख रही है और समझ रही है। बाकी शुभकामनाएं आपको चुनाव के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ यहाँ इस मंच पर आए।
कैसा लगा? कोई सुझाव है तो देना है?
ये तो सुझाव तो वो देंगे, तो बंद करवाना चाह रहे हैं।
बैठना है।